तो आज हम देखने जा रहे हैं Australia versus Afghanistan Wankhede stadium में। पर सुबह सुबह मुझे कोई आइडिया नहीं था कि मैं हिस्ट्री विटनेस करने जा रहा हूं। मैं पहुंच गया पनवेल, वहां से मैंने ट्रेन का टिकट लिया और सीधा पहुंच गया सीएसएमटी। वहां से टैक्सी पकड़ी एंड डायरेक्टली पहुंच गया स्टेडियम। हमारा था गेट नंबर फाइव, वहां पर पहुंच गया। पुलिस अंकल बोले कि बैग साथ में नहीं लेके जा सकते। फिर बैग रखने की जगह ढूंढते ढूंढते मैं एक रेस्टोरेंट में आ पहुंचा, वो काफी ज्यादा विंटेज था एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे विंटेज चीजें काफी ज्यादा पसंद है। फिर जब मैं वहां पे पहुंचा, भाई नेक्स्ट लेवल की गर्दी हो चुकी थी। इतनी क्राउड मैंने एक्सपेक्ट नहीं की थी। I mean literally line लगी पड़ी थी जस्ट फॉर एंट्री, वो भी अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के मैच में, इंडिया का मैच नहीं है ये। एक सोसाइटी के थ्रू हम लोग को अंदर लेके जा रहे थे। मुझे तो नहीं समझ आ रहा था कि मैं एग्जैक्टली कहां पे जा रहा हूं। ये मेरा फर्स्ट टाइम था वानखेड़े स्टेडियम में। और जो टिकट के ऊपर यूनिवर्सिटी ग्राउंड मेंशन किया गया था, मेरे ख्याल से वही ग्राउंड है, if I am not wrong. यहाँ पर अपनी एंट्री होने वाली है एंड इस ग्राउंड को देखते देखते डायरेक्टली अपने सामने आता है वानखेड़े स्टेडियम। It's huge, बहुत ज्यादा हाई सिक्योरिटी थी, जनरेटर वगैरह आ चुके थे एंड यहां से अपनी एक फाइनल चेकअप होना था। अंदर बस पहुंचा and just look at this, भाई अब बनाना वर्ल्ड कप का माहौल। तो मेरे टिकट के ऊपर लिखा हुआ है कि स्टेयरकेस नंबर 15 और वो हमें ढूंढनी है। सबसे पहले ये एमसीए का वाग देखो क्या लग रहा है एंड यहाँ पर लिखा हुआ है स्टेयरकेस नंबर 13, मतलब 15 भी यही कहीं आसपास होगा। यहाँ पर जॉनी बेयरस्टो, रोहित शर्मा और हसमतुल्लाह शाहिदी एंड शायद से मुझे एंट्री नंबर 15 मिल चुकी है सबसे एंड में। भाई मेरी एंट्री का गेट सबसे एंड में है और आगे है। और कोई अगर चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आया है जिसकी तुम आवाज सुन रहे हो, ये वही आदमी है जिसकी प्रेडिक्शंस कभी सही नहीं होती। इट टेक्स वन डे सारे जगह के ऊपर लिखा हुआ है, पर मुझे क्या पता था मैं लाइफ का बेस्ट वन डे देखने वाला हूँ। कुछ भी बोलो, वानखेड़े स्टेडियम को सजाया तो एकदम दुल्हन की तरह गया है। भाई ये ग्राफिक्स कितने प्यारे लग रहे हैं यार। एंड फाइनली इतना चलने के बाद मुझे मिल गई मेरी staircase number 15 and I guess ये, यस I am right, ये है सुनील गावस्कर पैवेलियन। और ये अपने पहले कदम स्टेडियम में, वानखेड़े स्टेडियम का। अबे तू हटना, ग्राउंड का रिवील कर रहा हूं, क्या बीच में आ रहा है। Guys this is the ground, just look at this. साला मजा नहीं आया, रुको एक बार फिर से करता हूँ। Guys just have a look at this, how beautiful is this. पता नहीं क्यों मुझे इस दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज क्रिकेट स्टेडियम ही क्यों लगती है। Is it me और एवरीवन? यहाँ पर I guess वो मास्टर कार्ड वाले जो अमीर लोग होते हैं वो बैठते हैं। वहां पर हरभजन सिंह, जतिन सप्रू जो भी उनका चलते रहता है वो चल रहा है। और इस साइड पे हम लोग देख सकते हैं द सचिन तेंदुलकर स्टैंड और ठीक इसके बाजू में ही है द विजय मर्चेंट पैवेलियन। ये I guess Jatin Sapru और मोहम्मद कैफ है, if I am not wrong. Bhajji कहां पे? And there you can see the legend Ricky Ponting खुद वर्ल्ड कप ग्राउंड के ऊपर ला रहे हैं। ये क्या बीच में रख दिया है यार, वो वर्ल्ड कप दिख भी नहीं रहा। यहाँ पर लेजेंड ने वर्ल्ड कप रख दिया है एंड I guess ये रोहित शर्मा ही उठाएंगे। तुम्हें क्या लगता है कौन उठाएगा ये वर्ल्ड कप आखिरी में? एंड यहाँ पर दोनों भी देशों के फ्लैग्स आते हुए, बच्चों आराम से आराम से, कोई घाई नहीं है, ऑस्ट्रेलिया वाले भाग नहीं रहे, आराम से आराम से जरा। अरे वो गिर बिर गया तो ऑस्ट्रेलिया वाले फुल प्रोटेस्ट बिटेस्ट कर देंगे ट्विटर के ऊपर, आराम से। हाँ तू आ बीच में, तू मेरे VLOG के बीच में आ, स्वीट कॉर्न बेच अपना। तो दोनों ही टीम्स के फ्लैग्स लगा दिए गए। मैं ऐसी सीट के ऊपर बैठा हुआ हूं कि मैं तुम्हें अच्छा व्यू दे ही नहीं पाऊंगा इसका। एंड यहाँ पर दोनों भी टीम्स के प्लेयर्स ग्राउंड के ऊपर आते हुए साथ में अपने बच्चे लाए, I guess तो इनके बच्चे होते हैं ना, या फिर गिरवी लाते हैं, क्या सीन है इन बच्चों का। यहाँ पर सबसे पहला नेशनल एंथम हुआ अफगानिस्तान का, उसके बाद हुआ ऑस्ट्रेलिया का। दोनों भी नेशनल एंथम से मुझे एक भी वर्ड नहीं समझा, पर फुल रिस्पेक्ट मिल गया, मिल गया। लड़कियां देखते हुए पकड़ा गया, राइट हैंडेड पकड़ा है गाइस। हाँ तू बेच ले, तू कुल्फी बेच ले मेरे VLOG में। यहाँ पर गाइस ऑस्ट्रेलिया की पीली पीली टीम आ चुकी है ग्राउंड के ऊपर। यही वो टीम है जिसने इंडिया का सपना तोड़ दिया था 2003 और 2015 में। तुम इनको कितना भी दोस्त दोस्त कह लो, पर जब सेमीफाइनल और फाइनल की बारी आती है ये किसी के सगे नहीं रहते। और इसी बात में दोनों भी अफगानिस्तान के ओपनर्स भी ग्राउंड के ऊपर आते हुए नाचते नाचते एकदम फुल डांसिंग बाजी। और यहाँ पर रोहित शर्मा और विराट कोहली दोनों भी मैच देखने आए। And guess what, M S Dhoni भी आए। आराम से आराम से, वरना मेरे करियर की तरह तू भी फिसल जाएगा। यहाँ पर लोगों को जैम्पा दिखा नहीं और अपने लोग स्टोइनिस स्टोइनिस चिल्लाना चालू हो गए। भाई माँ कसम, उस जैम्पा को लोगों ने पागल करके रखा था, स्टोइनिस स्टोइनिस चिढ़ा के, कब सुधरेंगे अपने लोग। और यहाँ पर कैमरन ग्रीन भी आ गया ग्राउंड के ऊपर और लोग चिल्ला रहे थे colour colour, what is the colour, green colour. वाह रे वाह, क्या ही क्रिएटिविटी ना। यहाँ पर पहला विकेट मिलता हुआ ऑस्ट्रेलिया को। ऑफकोर्स मैं क्लिप्स नहीं दिखा सकता वरना आईसीसी ये वीडियो डायरेक्टली खा जाएगा। और इतना जैम्पा को चिढ़ा लिया कि कैप्टन ने सीधा स्टोइनिस को ही हमारे यहाँ पर भेज दिया। एंड गेस what, ये स्टोइनिस पूरे मैच भर इधर ही था मेरे सामने। भाई अपने लोगों को कैमरा से इतना क्या लगा हुआ है, कैमरा दिखता नहीं कि सब नाचना चालू। हाँ तू गिर जाएगा, आराम से जा जरा। यहाँ पर मैंने कोल्ड कॉफी ली है और उसके पास दस रुपए छुट्टे नहीं थे, तो ये कुछ तो टट्टी सा उसने मुझे दे दिया। दोनों भी एकदम बेकार और भंगार थे। भाई उस स्टोइनिस को पागल करके रखा था लोगों ने और उसने भी रिस्पॉन्स देना चालू कर दिया था। थोड़ा सा गाइस मैं तुम लोग को स्टेडियम दिखा देता हूँ, क्योंकि स्टेडियम टूर भी काफी ज्यादा ये pahul walia, पाहुल भाई पहचाना क्या? अरे पाहुल भाई उस दिन कोलैब किया था आपने। पाहुल भाई कैसे हो? पाहुल भाई बिग फैन। पाहुल भाई अरे लव you पाहुल भाई, इधर तो देखो। अरे पाहुल भाई क्या कर रहे हो, कैमियो तो दो थोड़ा सा वीडियो में। भाई अपने लोग यहाँ पर भी सीएसके की जर्सी पहन के आए, वो देखो वो सामने मुंबई इंडियंस की पहन के बैठे। अरे आईपीएल कब निकलेगा हमारे दिमाग से। भाई उस शॉन एबट को सब लोग बोल रहे थे कि पुष्पा की एक्टिंग करके दिखा, वो कौन है, वो कौन है, अल्लू अर्जुन है वो, क्या कर रहे हो तुम लोग उसके साथ, ऑस्ट्रेलियन इंसान है वो, वो भी कुछ कम नहीं, वो भी फुल रिस्पॉन्स दे रहा था पब्लिक को और पब्लिक भी उसके फुल मजे ले रही थी। यहाँ पर कैमरन ग्रीन स्टोइनिस को बोल रहे थे थोड़ी सी तो शर्म कर ले, मेरी नौकरी खा गया, ऊपर से पानी भी मांग रहा है, ऊपर से तेरे पास जैम्पा भी है, क्या क्या चाहिए तुझे, सब कुछ तू ही ले लेगा, मैं क्या करूंगा। मैं गाइस अहमदाबाद स्टेडियम गया और वहां पर थोड़ी सी अलग लाइट की अरेंजमेंट है। मैंने पहली बार ऐसे जो बड़े बड़े खाम होते हैं ना, उनके ऊपर लाइट्स देखे और ये काफी ज्यादा यूनिक था मेरे लिए। यहाँ पर एक और विकेट जाती हुई, एज if तुम लोग को फर्क पड़ने वाला है। तुम लोग सब लोग आए हो मैक्सवेल की इनिंग्स देखने, मुझे पता है। आइला निक फ्यूरी भाऊ मार्वल सोडून इकडे। तुम्हें लग रहा होगा कि कहीं ब्रायन लारा तो नहीं आ गए क्रीज के ऊपर वापस कि इतना सेलिब्रेशन चल रहा है। नहीं भाई, राशिद खान की बैटिंग चल रही है। माँ कसम इतने सारे फैंस है उसके, क्या बोलूं मैं। माय बॉय माय बॉय, मुझे क्या पता था ये इंसान मुझे ओडीआई हिस्ट्री की सबसे डेंजरस इनिंग्स दिखाने वाला है। My boy the big show. ये जोक अभी बहुत पुराना हो गया है, इसको फिर से फिर से रिपीट करना बंद कर दो। क्या मतलब तुम लोग को अभी तक ये जोक मालूम ही नहीं है। फर्स्ट इनिंग्स हो चुकी है और बहुत बड़ा टारगेट मिला है ऑस्ट्रेलिया को, पर फिर भी मुझे इस पॉइंट तक लग रहा था कि अफगानिस्तान एटलीस्ट 30 से 40 रन शॉर्ट रह गई। ये देख लो भाई लोगों का क्या चल रहा है और इनका क्या चल रहा है भाई, मतलब नेक्स्ट लेवल की एडिक्शन है। और यहाँ पर डांस करते करते आपने पुष्पा भाई डेविड वार्नर आ चुके हैं और उनके साथ सर आ रहा है। सर मतलब दिमाग, मतलब ट्रेविस हेड। काफी घटिया जोक था, पता है मुझे। और यहाँ पर अफगानिस्तान की भी एकदम नाचते नाचते एंट्री हुई है। उन्हें कहा पता था कि मैक्सवेल उन्हें नचाने वाला है। माहौल एकदम सेट था। बस देखो यार शाम में कितना सुंदर लगता है यार ये स्टेडियम। भाई क्रिकेट स्टेडियम से खूबसूरत कोई जगह है क्या? मैं तो सोच रहा हूं मेरी शादी भी मैं क्रिकेट स्टेडियम में ही कर लूं। पहला विकेट जाता हुआ ट्रेविस हेड जीरो के ऊपर आउट। यहीं पे मुझे डाउट आ रहा था कि इस मैच में कुछ तो गड़बड़ी होने वाली है। यहाँ पर डेविड वार्नर भी आउट हो गए। मुझे तो लगा कि खत्म हो गया भाई साहब। एंड इसके पहले कि मैं भूल जाऊं, वो रहा सचिन तेंदुलकर का स्टैचू। I hope तुम्हें दिख रहा हो, अगर ना दिख रहा हो तो फोन की ब्राइटनेस बढ़ाओ और देखने की कोशिश करो। देखो इन हंसते हुए चेहरों को देखो, इन्हें लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया बर्बाद होने वाला है, ऑस्ट्रेलिया ये मैच हारने वाला है। बेचारों को पता ही नहीं कि वो आगे क्या देखने वाले हैं। भाई को लग रहा है कि वो अफगानिस्तान के कोच है। एक काम कर दो सर, फील्डिंग ही लगा दो आप। भाई हट जाना यार, कैमरा के बीच में क्यों आना होता है तुम सब लोग को? क्या मतलब प्रणील तेरे बाप का स्टेडियम है क्या? तू क्यों आया है इधर? गाइस इसको भी सब लोगों ने पागल बनाया था। सब लोग चिल्ला रहे थे नूर को बॉलिंग दो, नूर को बॉलिंग दो। और यहाँ पर अफगानिस्तान को एक और विकेट मिलती हुई। ये गाइस सातवीं विकेट मिली है अफगानिस्तान को। और बाकी तो तुम लोग को पता ही है आगे क्या हुआ था। देखो खाली इनकी खुशी देखो, स्टार्क आउट हुआ है, खाली इनके चेहरों के ऊपर खुशी देखो। ओके तो सीन ऐसा हुआ था, पैट कमिंस ने एक ओवर पूरा मेडन खेला और अगले ही ओवर में मैक्सवेल ने छक्के चौके लगाना चालू कर दिया। ये वो मोमेंट था जहां पर मुझे लगा कि ये ट्रिक में भी ये लोग लॉन्ग टाइम तक फॉलो कर रहे हैं तो मे भी कुछ चमत्कार हो सकता है, पर मैं फिर भी श्योर नहीं था। तो यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल को पहला क्रैम्प आया था। यहाँ पर फिर भी लग रहा था कि सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। एंड इस मोमेंट पे हम सब लोग को पता चल चुका था कि अब प्रेशर में अफगानिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया नहीं है। बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में ऑस्ट्रेलिया पहुंच गई थी। आई I mean mean, जो अप्रोच इन दोनों ने लगाया था भाई मां कसम, hats off to both of them. Honestly बताऊं तो ये देख के मुझे रोना आ रहा था, क्योंकि भाई इतने पेन में भी बंदा फाइट कर रहा था, इतने पेन में अकेला फाइट कर रहा था अपनी टीम के लिए। बहुत बुरा लग रहा था मुझे। आओ सर आपकी ही कमी थी, अब लोग लेंगे फुल मजे। लोग चिल्ला रहे थे राशिद भाई विकेट लो वरना घर जाओ, और राशिद खान भी उनको इशारे कर रहे थे। यहाँ पर हर एक ओवर के बाद फिजियो ग्राउंड के ऊपर आ रहे थे, मैक्सवेल का चेकअप चल रहा था। मैक्सवेल को हर एक ओवर के बाद पूछा जा रहा था क्या आपको ऊपर जाना है, do you want to quit, but my man said no, I want to continue. वो बंदा ठीक से चल तक नहीं पा रहा था, दौड़ना तो काफी दूर की बात है, पर इन क्रैम्प्स को लेके वो छक्के चौके लगा रहा था। आई मीन मैड रिस्पेक्ट यार, मैड रिस्पेक्ट। एंड इस मोमेंट पे क्रैम्प्स एक्चुअली काफी ज्यादा सीरियस हो चुके थे। मैक्सवेल को बार बार वही सवाल पूछा जा रहा था, do you want to quit, do you want to go up, do you want to get retired out, और मैक्सवेल बार बार कह रहा था नहीं मैं खेलूंगा। मैं अभी तक सोच रहा हूं कि क्या ये सपना है या फिर हकीकत है, ये कैसे कर दिया Maxwell, this is impossible. And Pat Cummins यार क्या कर रहे तू। एंड ये मोमेंट था जब मैक्सवेल की पूरी बॉडी क्रैम्प्स से जकड़ गई थी। इस मोमेंट पे तो मुझे हंड्रेड परसेंट लगा था कि नहीं अब मैक्सवेल कंटिन्यू नहीं कर पाएगा, पर स्टिल I felt कि ऑस्ट्रेलिया विनिंग पोजीशन में है तो मे बी पैट कमिंस जीता देगा। इवन एडम जैम्पा बैटिंग के लिए आ चुका था, पर मैक्सवेल ने फिजियो को बोला चल ऊपर जा, मैं तो भाई लड़ूंगा, मैं तो खेलूंगा। भाई यार मैक्सवेल देख, मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ, मैं तेरे बारे में कभी इतना फील नहीं किया, पर आज तू मेरा इंस्पिरेशन बन गया, तूने रिस्पेक्ट गेन किया है भाई, एक मैड रिस्पेक्ट। एंड इस मोमेंट पे डेढ़ सौ रन हो गए। मैं अभी तक सोच रहा हूँ क्या ये सपना है, क्या मैं घर पे सोया हुआ हूँ, ये क्या चल रहा है, ये कैसे पॉसिबल है, ये प्रैक्टिकल नहीं है भाई, ये नहीं हो सकता। इतने रन्स बनाने के बाद भी वो नहीं चल पा रहा था, पैट कमिंस चल के उसके पास आ रहा था। पता नहीं इन दोनों के बीच में क्या डिस्कशन हुआ, बट जो भी था it was legendary. And public ने अपना रंग बदल लिया था। जो पब्लिक दोपहर में अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रही थी, अचानक से अब मैक्सवेल मैक्सवेल ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया नारे, क्या रंग बदलते हो रे सब लोग, वाह। And it was at this moment I knew कि यही ओवर है, इसमें सब खत्म होने वाला है, लाइक लिजिट सब। And my man finished off in style, six मार के 201 run, goatest innings in a ODI run chase. मैं अभी तक बिलीव नहीं कर पा रहा कि मैंने क्या देखा है भाई। जो भी था ये काफी ज्यादा क्रेजी था। अगर यहाँ तक देख रहे हो तो लाइक जरूर करना और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। जल्दी से हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स कर दो। एंड मैक्सवेल ओपी कमेंट्स में बनता है यार। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी और प्यार करते रहो।